हेलो गाइस, स्वागत है हमारे चैनल Bsc education lectures में। तो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं BSc 2nd year maths 3rd paper, unit 5 है अपना, क्वेश्चन थर्ड है। क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। एंड, uh, वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो please like share and comment जरूर करिएगा। क्वेश्चन थर्ड है अपना, इसके पहले हम फर्स्ट और सेकंड भी करवा चुके हैं, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। क्वेश्चन थर्ड है D square minus two D dash D D dash plus D dash का square into Z is equal to twelve X Y को हल करें। सबसे पहले तो अपन को जो अपन को दिया हुआ है इक्वेशन वो लिख लेते हैं। तो D square minus two D D dash plus D dash का स्क्वायर इंटू अपना यहाँ पे जेड है, ठीक है। तो ये समीकरण जो है अपना, अपन का पहले से ही डी और डी डैश में दिया हुआ है, इसको अपन को चेंज करने की जरूरत नहीं है। यानी कि जब, जब भी अपन को डी और डी डैश में समीकरण दिया जाए तो इसकी मेथड हम आप लोग के लिए बता चुके हैं, अचर गुणांकों के समघातीय और असमघातीय समीकरण। तो मेथड हम आप लोग के लिए बता चुके हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर मेथड देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया अपन का क्या, सी एफ, और ये हो गया अपन का आर एच एस। ठीक, जब भी कहीं आप लोग के लिए सी एफ और आर एच एस दिया जाए तो आप लोग क्या करोगे, सी एफ यानी कि इसमें अपन को पी आई भी निकालना पड़ेगा। आ, तो सबसे पहले तो अपन का जो समीकरण है ये F of D D dash वाला, इसको अपन ए ई बनाएंगे, अर्थात सहायक, सहायक समीकरण। समीकरण एक में सबसे पहला काम, समीकरण एक में D is equal to M रखने पर तथा D dash is equal to one रखने पर, ठीक है, रखते हैं। D is equal to M यानी एम का square minus two into D के स्थान पे एम इंटू डी डैश के स्थान पे वन रखना है, प्लस डी डैश यानी वन का स्क्वायर और अपना ये जेड नहीं, क्योंकि ओनली अपन को F of D D dash is equal to zero लेना पड़ता है, तो ये अपन का जीरो हो जाएगा, ठीक है। अपन को यानी कि जो ये पूरा है ये पूरा टोटल सी एफ है, लेकिन अपन को ए ई बनाना है, यानी कि नाउ ए ई इज ये एक समीकरण है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना एम स्क्वायर हो जाएगा माइनस टू इंटू एम यानी टू वन जा टू, फिर टू का एम होगा तो टू एम आ जाएगा, प्लस वन का स्क्वायर वन ही होगा। ये अपन की सर्वसमीका बन गई। कौन सी सर्वसमीका, A square minus two A B plus B square is equal to होता अपन की ए माइनस बी का स्क्वायर, अर्थात इसको अपन एम माइनस वन का स्क्वायर लिख सकते हैं इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब देखो एम माइनस वन को अपन डबल कोष्टक में लिख सकते हैं, M minus one into M minus one is equal to zero, यानी कि एम के दोनों मान एक, एक जैसे आएंगे, एक एक ही आएंगे, तो एम और वन। अब एम के मान जब समान है तो इसका फॉर्मूला तो जो का तो रहेगा, ठीक है। चलो तो रखते हैं यहाँ पे सी एफ, अपन सी एफ की वैल्यू निकालते हैं। सी एफ का जो मतलब समीकरण होता है वो होता है फाइव वन या फिर फाइव इंटू लगा दो, y plus m one x plus five m y plus m two x हो जाएगा। ठीक है, तो एम वन की वैल्यू अपनी वन, एम टू की भी वैल्यू वन है, यानी सेम है, तो फाइव वाई प्लस एक्स हो जाएगा in plus five y plus x यहाँ पे भी हो जाएगा। uh, तो अब देखो अपन को यहाँ पे चूंकि मतलब आर एच एस भी दिया हुआ है तो इसको अपन को पी आई भी निकालना पड़ेगा। नाउ पी आई इज, ठीक है, पी आई की फॉर्मूला क्या होता है, one upon f of D D dash. इसका अर्थ ये है जो डी डी डैश में अपन को समीकरण दिया है वो लिखना है इंटू आर एच एस। तो one upon f of D D dash, इसकी वैल्यू पुट करते हैं। इसकी वैल्यू जो होती है वो होती है डी, अपन की क्या आई थी वैल्यू, अपनी जो F of D D dash की वैल्यू आई थी वो ये आई थी क्या, D square minus two D D dash plus D dash का स्क्वायर, यानी कि जो अपन को F of D D dash का समीकरण दिया हुआ था। देखो ये है ना पूरा समीकरण हमने बोला था, ये अपन का ये F of D D dash समीकरण कहलाता है into R H S. R H S क्या अपना ट्वेल्व एक्स वाई, तो अपन ट्वेल्व को आगे ले लेते हैं। ये अपन की सरसमीकरण बन रही है कि डी माइनस डी डैश के स्क्वायर की इंटू अपना ये एक्स वाई यहाँ पर ही लिखा रहने देते हैं। तो अपन अब देखो क्या करना है आगे, वन ट्वेल्व तो जो कहते हैं वन अपॉन, यहाँ से अपन डी कॉमन ले लेंगे, स्क्वायर से निकाल रहे हैं तो चूंकि बाहर तो अपन को स्क्वायर ही बाहर निकालना पड़ेगा। क्या बचेगा अंदर, one minus D dash upon D का स्क्वायर इंटू एक्स वाई, ये अपन को साथ में लेके चलना है। ठीक है, अब जो ये टू है ये अपन का नीचे लिखा हुआ है, इसको जब ऊपर ले जाएंगे तो क्या होगा, देखो ट्वेल्व अपॉन डी वाले को तो यहीं पर लिखा रहने देते डी स्क्वायर, ठीक है, और जब इसको ऊपर ले जाएंगे तो ये टू की प्लस टू की पावर है, इसको ये जाएगी तो अपन की माइनस टू की पावर आ जाएगी, डी डैश अपॉन डी के ऊपर माइनस टू की पावर, और अपना ये एक्स वाई हो जाएगा। अब यहाँ पे अपन को जो समीकरण वो, वो बन रहा है इस टाइप का बन रहा है, one minus x raise to the power minus two, तो इसकी वैल्यू होती है वन प्लस, यानी दोनों माइनस माइनस है, यहाँ पे माइनस टू की पावर और यहाँ पे माइनस लगा है, तो इसकी वैल्यू जो होती है वह होती है one plus two x plus three x square plus four x cube dash dash infinity तक। ठीक है, तो अपन इसकी वैल्यू रखते हैं एक्स के स्थान में अपन को क्या रखना है, डी डैश अपॉन डी, तो ट्वेल्व अपॉन डी स्क्वायर तो जो कहते हैं इसको अपन प्रसार कर देते हैं, तो क्या आएगा वन तो जो कहते हैं प्लस टू इंटू एक्स, यानी टू तो रहेगा, एक्स की वैल्यू क्या अपनी D dash upon D plus three x square, three जो कहते हैं एक्स का square means D dash upon D का स्क्वायर, तो डी डैश का स्क्वायर अपॉन डी का स्क्वायर, ठीक है, ठीक है, प्लस इन्फिनिटी तक जाएगी। इंटू अपना क्या चल रहा है, इंटू एक्स वाई चल रहा है तो एक्स वाई। अब एक्स वाई का अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या आएगा ट्वेल्व अपॉन डी स्क्वायर, तो ये तो जो का त्यों रहेगा। यहाँ पे आ जाएगा x y plus two d dash upon d into x y plus three d dash का स्क्वायर अपॉन डी का square into x y plus dash dash dash, ठीक है। अपन ने एक्स वाई का अंदर मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखो अपन को डी डैश का मतलब क्या होता है, डी डैश से डी तो कैंसिल हो जाएगा अपना। डी डैश का मीन्स क्या होता है, वाई के सापेक्ष अपन का अवकलन, और डी जो होता है वो एक्स के सापेक्ष। तो डी डैश के जब अपन अवकलन करेंगे तो वाई के सापेक्ष तो एक्स आएगा, ठीक है, और ये तो अपने जीरो हो जाएंगे। तो ट्वेल्व अपॉन डी स्क्वायर और अपना ये एक्स वाई प्लस, देखो टू तो अपन ले ही लेते हैं और अपॉन डी, पहले d dash, d dash means y के सापेक्ष अवकलन, जब इसका वाई के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो क्या आएगा अपना, ओनली एक्स बचेगा, ठीक है, प्लस, और ये तो अपना जीरो हो जाएगा, और यानी कि अब आगे के पद पूरे जीरो हो जाएंगे। ट्वेल्व अपॉन डी स्क्वायर ये जो कहते हैं x y plus two, d का अर्थ क्या है, एक्स के सापेक्ष, तो अब ये एक्स भी कैंसिल हो जाएगा, यानी कि अंदर क्या बचेगा अपना। अब देखो यहाँ पे जो डी है ये अपन का एक्स के सापेक्ष नहीं, जब डी ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा अपना डी इनवर्स हो जाएगा और अपना ये एक्स। डी इनवर्स का मतलब है अवकलन का उल्टा क्या होता है, समाकलन, तो अपन को समाकलन करना पड़ेगा। ट्वेल्व अपॉन डी स्क्वायर ये जो कहते हैं एक्स वाई, जब टू इंटू एक्स के सापेक्ष इसका इंटीग्रेशन करेंगे, क्योंकि ये जो डी है वो अपन का इंट्री मतलब एक्स के सापेक्ष रहता है, एक्स के सापेक्ष जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा अपना एक्स स्क्वायर बाई टू आ जाएगा। तो अपन एक डी का, एक डी का अर्थ क्या है, एक्स के सापेक्ष अवकलन, यानी कि अपन एक डी बाहर ले लेते हैं, एक डी का अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा अपन का one upon d x y दोनों में होगा अंदर multiply, two upon d x square. अब देखो नीचे डी है ना, तो अपन का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, ट्वेल्व अपॉन डी, ये तो जो कहते हैं आ, देखो डी का अर्थ क्या है, एक्स के सापेक्ष, एक्स के सापेक्ष जब इंटीग्रेशन करेंगे तो वाई तो अपना जो कहते रहेगा, क्या आ जाएगा अपना एक्स स्क्वायर बाई टू आ जाएगा, प्लस यहाँ पे टू जो कहते हो और एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन होगा तो अपना x raise to the power three upon three आ जाएगा। ये कौन सा इंटीग्रेशन का है, क्योंकि x n d x is equal to होता है अपन का x n plus one upon n plus one. यही तो आप लोग के लिए समझना है, जो डी है वो एक्स के सापेक्ष अपन का अवकलन है, लेकिन जब इसको ऊपर ले जाएंगे तो अपना ये इंटीग्रेशन बन जाएगा, मीन समाकलन बन जाएगा। और देखो अपन का एक्स स्क्वायर बाई टू चल रहा था ना, तो टू ये अपन का टू था ना यहाँ पे, टू तो अपन ने आगे ले लिया, इंटू टू रह गया यहाँ पे।
टू अपन देखो एक्स स्क्वायर बाई टू था यहाँ पे, जब अपन इसको अंदर ले गए तो टू अपॉन डी हो गया, ठीक है, और टू पहले से था तो और अपन ने जब टू तो आएगा ही आएगा, x raise to the power three आ जाएगा, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा अपना twelve upon d by x square by two plus two से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा अपना एक्स क्यूब अपॉन थ्री आएगा, ठीक है। अब जो डी बचा है इसका भी अपन अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं ट्वेल्व, ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पे one upon d by x square by two plus यहाँ पे भी कर देते हैं तो one upon d x cube upon three. इसका अर्थ है इसका भी यहाँ पे अंदर इंटीग्रेशन करना है, तो ट्वेल्व को बाहर लेके चलते हैं। डी का अर्थ क्या है, एक्स के सापेक्ष, तो एक्स के सापेक्ष इंटीग्रेशन करेंगे करेंगे तो बाई का कोई वो नहीं रहेगा, बाई अपॉन टू तो जो कहते हो, ओनली क्या बचेगा अपन का one upon d x square. इसको अपन वन अपॉन थ्री को आगे ले लेते हैं, क्या बचेगा one upon d x raise to the power three. चलो करते हैं तो ट्वेल्व इंटू में ही रहेगा, इसका करेंगे तो बाई अपॉन टू जो कहते हो x raise to the power three आ जाएगा और अपॉन थ्री, यहाँ वन अपॉन थ्री जो कहते हैं x raise to the power three का इंटीग्रेशन करेंगे तो x raise to the power four upon four आ जाएगा। ट्वेल्व इंटू क्या हो जाएगा अपना x cube y upon two three जा six plus x raise to the power four, four का थ्री में मल्टीप्लाई ट्वेल्व आ जाएगा। अब ट्वेल्व का भी अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या होगा twelve x cube y upon six plus twelve x raise to the power four upon twelve, six two जा ट्वेल्व, ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल, क्या हो जाएगा अपना x raise to the power three y plus x raise to the power four. ये हो गया आप लोग का आंसर। ये अपना टू बचा था ना यहाँ पे, तो इस प्रकार अपन को ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, इजी है बिल्कुल, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you. और आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर जरूर अपने क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्योंकि हमने बहुत अच्छे तरीके से बताए फर्स्ट पेपर के भी, सेकंड पेपर और थर्ड पेपर के।